बजट में अपने विचार रखने का अवसर दिया है और साथ ही मंडिक शेतर की जनता जिन्होंने मुझे अपना प्रतिनिधी चुनकर यहां उनके पक्ष की बात रखने का मौका दिया है उनकी भ्याभारी हो यह जगा मेरे लिए बहुत नहीं है मैं एक नहीं सांसद हूँ हमारे जो शीष नेतित्व हैं हमारे माननिय प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी ने लगातार तीसरी बार प्रधान मंतरी बनकर पिछले साथ सालों का जो रिकॉर्ड तोड़ा है उसके लिए हम सब उन्हें जो है वो हार्तिक बधाई देते हैं साथ ही बधाई के पात स्थिर, सहज और सफल सरकार को चुना है और एक संकल्ब को चुना है वो भी बधाई के पातर है महोदे जी हम सब जानते हैं कि आज से दस साल पहले हमारे देश की अर्थवेवस्था का क्या हाल था आज से दस साल पहले हमारी संगहर्श सील जो एक चर्मराती और एक लड़कराती अर्थवेवस्था जो कहीं 11 वार में नंबर पर थी और सारा देश जो है उसको लेकर चिंतित रहता था पिछले 10 सालों में वो अर्थवेवस्था 11 से 5 में नंबर पर आई है और बहुत तिवरता से तीसरे नंबर की तरफ जा रही है यह जो 2024 का बजट है यह सब वर्गों को जो है वो शक्ति परदान करने वाला बजट है इस बजट से जो है वो हमारी अर्थवेवस्था को भी तिवरता मिलेगी महोदे जी और जो हमारा 2047 का जो संकल्प है कि विक्सित भारत का जो संकल्प है हम प्रथम एकॉनमी बनेंगे वो भी इस बजट से हम पूरी उमीद है एक कदम हम उस संकल्प के जो है वो करीब जाएंगे महोदे जी पिछले साल हमारे हिमाचल परदेश में एक बहुत बड़ा प्रकृतिक संकट आया एक बहुत बड़ी बाड़ आई जिससे ना जाने कितने जन धन पशु जमीन की हमारे लोगों को जो है वो हानी हो गई लेकिन दुख की बात ये है कि अभी भी हमारा हिमाचल परदेश जो है उस तरास्ती के परभाव से जो है उसके परभाव से उसकी हानी से बाहर नहीं आ पा रहा है और उसका जो मूल कारण है वो है वहां की जो कॉंग्रेस की सरकार है उनका जो लापरवाही है और उनकी जो आभार व्यक्त करती हूं कि उन्होंने हमारी हिमाचल की जनता के लिए जो है एक स्पेशल रिलीफ फंड की जो घोशना की है हम सब हिमाचल वासियों की तरफ से हम आपका अभिनंदन करते हैं और हम आपका आभार प्रियक्ट करते हैं महोदे जी मुझे ये जानके और आपको बताकर इस बात की खुशी भी होती है और खेद भी होता है के जितना काम पिछले दस वर्षों में हमारी भात्य जनता पार्टी ने हिमाचल प्रदेश में किया है उतना काम हमारे आजादी के बाद साट सौलों में भी हिमाचल पि नहीं हुआ था आप सब हिमाचल जाते रहे होगे और आप सब ने देखा होगा कि वहाँ पर जो है आज़ादी के साथ साल तक सिर्फ कुछ रोड्स बने थे और वो भी हमारे मान्य जो पुरपरधान मंतरी अडल भी हारी जी रहे है उन्होंने अपने कार्यकाल में जो है वो ग्रामिन परधान मंतरी सडक योजना के अंतरगत वो रोड बनाये थे लेकिन पिछले दस वर्षों में परधान मंतरी नरेंदर मोधी जी की सरकार ने हमारे क्षेतर को जो है एम्स, ट्रिपल आईटी, आई आई एम जैसे वेश्विक स्तर के जो है वो संस्थान दिये हैं और वंदे भारत जैसी ट्रेन को हमारे हिमाचल में पहुंचाया है हमारे हिमाचल जैसे छोटे से राच्य को साड़े तीन हजार क्रोड की लागत का मनालिक किर्टपुर जो है वो हाईवे दिया हुआ है जिसमें माने मोधे जी पांच से जादा टनल है और सैंतिस से जादा उसमें ब्रिजिज है ऐसे वेश्विक स्तर की जो है हमें इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पे मिली है और साथ ही पूरे देश के लिए जो एक बहुती अद्भूत इंफ्रास्ट्रक्चर माबल है जैसे कि हमारी अटल टनल, 9 किलोमेटर की जो वो अटल टनल है, विश्व की सबसे लंबी टनल है और वो एक सिंगल टूब हाइवे जो है, वो पूरे विश्व के लिए जो है, एक बहुत बड़ा उधारन है और उसके साथ ही 11,000 क्रोड के हाइडल प्रोजेक्स हमारे हिमाचल प्रदेश को दिये है अगर मैं ये सूची यहाँ पे रखूँ, तो शायद आप लोगों का बहुत वक्त जो है, इसमें लग जाए लेकिन लाखो लाभारती जो है, वो चाहे मुफतराशन हो, चाहे PM की मकान हो, या आयुशमान हो हमारा हिमाचल प्रदेश एक ऐसे राजे है, जो पूरी तरह से शौच फ्री है और वहाँ घर-घर में जो है, वो गैस चुले का कनेक्शन लगा है एक भी माता, एक भी बहन, गैस चुले के कनेक्शन के बिना नहीं है और मेरा ये जो सौभागय है, अठारमी लोग सभा में, महोदे जी, मेरा ये सौभागय है कि जब मैं यहाँ पे आई थी, तब महिला आरक्षन बिल, जो राजनिती में महिलाओं को जो है 33% आरक्षन देता है, वो बिल भी पारित हुआ था तो मेरे लिए बड़ी ही ये सौभागय शाली जो है, आठारमी जो लोग सभा है और मैं ये कहना चाहूंगी कि ये जो बिल है, ये आवश्य ही Employment हो, या चाहे Start-up Innovations हो, चाहे हमारे गरीब और Middle Class को Tax Relaxation हो, या हमारे जो अनदाता किसान हो, उन पे फोकस हो मैं इसे Wholesome Budget कहती हूँ, और मेरी एक प्रातना रहेगी हमारे सरकार से कि हमारे मंडिक शेतर में अगर एक International Airport हो, तो अवश्य हमारी जनता का टूरिजम की दृष्टी से बहुत कल्यान होगा, वो हमें जरूर इस विश्य में सोचें, और मुझे लगता है यह जो बजट है, हम हिमाचल के वासी जो है, इसका पूरी तरीके से जो है, वो वेलकम करते हैं, और धन्यवाद